Press the bell icon on the YouTube app and never
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है India is Bharat पे। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए लेटेस्ट, एक इंटरेस्टिंग और एक बहुत ही दमदार वीडियो लेकर आए हैं, जिसमें आप देखेंगे pakistan के सबसे मशहूर यूट्यूबर Sohaib Chaudhary को, जिनके स्पेशल गेस्ट होंगी Bharat की बेटी और सुप्रीम कोर्ट की दबंग वकील हम सबकी चहेती Nazia Khan जी, जो कि बात करेंगी हमारे प्यारे देश Bharat के बारे में और खासकर Bharat के रोल पे। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा, तो इसे अंत तक देखें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके इस लेटेस्ट इंटरेस्टिंग और दमदार वीडियोस लाते रहें। तो चलिए पहले ये वीडियो देखते हैं और अंत में इसके बारे में बात करेंगे। जय हिंद, जय Bharat.
अब हसन नसरुल्लाह के लिए हमारे Bharat के कितने मौलवी मुल्ला हैं जिन्होंने हिटलर का भी समर्थन कर दिया है, हिटलर का भी समर्थन कर दिया। जिस तरीके से सऊदी अरबिया के मोहम्मद बिन सलमान ने घोषणा किया, इवन गैजेट इशू किया अपनी सरकार की तरफ से कि मेरे सऊदी अरब में, मेरे पूरे यूएई में फलस्तीन का नारा नहीं होगा, किसी भी तरीके से हसन नसरुल्लाह का नारा नहीं होगा, किसी भी तरीके से हमास की हिमायत नहीं की जाएगी और कोई भी हसन नसरुल्लाह का या इस्माइल हानिया का या फलस्तीन के का, के समर्थन में बात करेगा, हम उसको अरेस्ट करेंगे और उस पर हम कोड़े बरसवाएंगे। ये तो, ये तो भाई हम वो, वो जगह ने ऐलान किया है जहां पर मुसलमान अपने सबसे बड़े फर्ज को पूरा करने के लिए जाता है, मक्का, मक्का मुअज्जमा और मदीना मुनव्वरा।
बिल्कुल सेम क्वेश्चन मैं देखने वालों से करना चाहूंगा, क्योंकि ये एक लॉजिकल क्वेश्चन है कि क्या pakistan, ईरान, इराक इन लोगों को सच्चा मुस्लिम समझा जाए कि भाई ये तो फलस्तीन के साथ खड़े हैं, फलस्तीन में जो मुसलमानों पे जुल्म हो रहा है उसके साथ खड़े हैं, या फिर सऊदी अरेबिया को, इजिप्ट को, या इस तरीके से जो इस्लामिक कंट्रीज हैं जिन्होंने ओपनली ये बोला है ना तो उन्होंने उस तरीके से साथ दिया है फलस्तीन का, और दूसरे नंबर पे इवन इसराइल के साथ या इसराइल के साथ इनडायरेक्टली या उनके कम अज कम उनके मुखालिफ नहीं खड़े हो रहे, तो उन्हें सच्चा मुस्लिम समझा जाए। सऊदी अरेबिया, यूएई की अगर बात करें, वहां पे तो इस तरीके से कोई प्रोटेस्ट होते नजर नहीं आ रहे, वहां पे तो कोई गवर्नमेंट की तरफ से स्टेटमेंट नहीं आ रही, तो क्या मुसलमान आपस में बटे नजर आ रहे हैं? नाजिया जी, फ्यूचर में आप क्या, ये मेरा ये मेरा क्वेश्चन है देखने वालों के लिए, कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। नाजिया जी, आने वाले टाइम में क्या आप देख रही हैं India का क्या रोल होगा? क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है अगर यही सिचुएशन रही, कल को रशिया भी ओपनली आ जाएगा, चाइना भी ओपनली आ जाएगा और एक वर्ल्ड वॉर जैसी कोई सिचुएशन बन सकती है। India का क्या रोल होगा, रशिया का क्या रोल होगा, यूएई का, सऊदी अरेबिया का क्या रोल होगा इस जंग में?
नहीं नहीं, अ, मैं बहुत अ, जिम्मेदारी से ये बात कह रही हूँ कि ऐसा कोई वर्ल्ड वॉर जैसा सिचुएशन कभी नहीं होने वाला है। चाइना अभी खुद अपने इकोनॉमिकल क्राइसिस से गुजर रहा है, अप, क्योंकि इकोनॉमिकली चाइना इंटरनली बहुत जबरदस्त डेविस्टेट होता हुआ नजर आया है। और इस बार जिस हिसाब से 180 देशों ने साइन किया है Bharat के पक्ष में वीटो पावर के लिए, तो मुझे नहीं लगता है कि इतने नाजुक वक्त में चाइना किसी भी तरीके से Bharat के विरोध में फलस्तीन या हमास के समर्थन में खड़ा होता हुआ नजर आएगा। ये कभी नहीं हो सकता है। अब आती है बात pakistan की, जो आपने अभी कहा पूछा, तो अब मैं एक एक करके सब क्लियर कर दे रही हूँ।
रशिया।
तो pakistan के अंदर ही भाई खाने खाने को नहीं है, और अभी नया कुत्ता पाला गया है, नया आतंकी कुत्ता, तो उसके पीछे भी बहुत खर्च आप लोगों ने ऑलरेडी कर दिया जाकिर नायक के ऊपर, आपकी सरकार ने, आपकी आवाम भूखी मर रही है।
क्या कहना चाहेंगी नाजिया जी आप, Israel क्या लगता है कि फलस्तीन को आने वाले टाइम में जो सा वो इस चीज को एक्सेप्ट करना पड़ेगा? यूनाइटेड नेशंस का इसमें क्या रोल होगा? इसके अलावा India का मैं और रशिया का मैंने आपसे पूछा कि इसका क्या रोल होगा।
नहीं, रशिया भी इंटरवीन नहीं करेगा, बिल्कुल भी इंटरवीन नहीं करेगा।
लेकिन खबरें तो खबरें तो ये आती हैं कि रशिया वेपन्स दे रहा है और
और खबरें खबरें आपके pakistan में, ये खबरें आपके pakistan में चलती हैं।
ठीक है।
वर्ल्ड न्यूज पर या जियो पॉलिटिक्स की जो वर्ल्ड न्यूज चैनल्स हैं या ग्लोबल न्यूज चैनल्स हैं, उस पर ये सारी अ, अद्भुत खबरें जो है वो नहीं चलती हैं कि रशिया कूद पड़ेगा।
चले, देखने वाले ये चीज भी बताइएगा कि फलस्तीन और Israel की जंग में रशिया न्यूट्रल है, फलस्तीन की तरफ है या Israel की तरफ है, ये कमेंट बॉक्स में बताइएगा, क्योंकि हम तो ज्यादातर ये देख रहे हैं, मैं गलत भी हो सकता हूँ, मैं जहां पे जिस Source से देख रहा हूँ, जिस मीडिया से देख रहा हूँ, वो भी गलत हो सकता है, लेकिन मैं ज्यादातर यही देख रहा हूँ कि रशिया फलस्तीन के साथ, रशिया ईरान के साथ खड़ा नजर आ रहा है। आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा। नाजिया जी ने भी अपनी ओपिनियन दी। नाजिया जी, अच्छा लगा आपसे बात कर।
शोएब, मुझे देखिए, मुझे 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 ऐसा लगता है कि अ, जिस हिसाब से अ, पहल हमास और फलस्तीन ने किया है, उस हिसाब से फलस्तीन को और ईरान को घुटने के बल बैठ करके, कान पकड़ करके Israel से माफी मांग लेनी चाहिए और और मैटर को खत्म कर देना चाहिए।
जी जी जी।
अगर वो और मौतें नहीं देखना चाहते हैं, अगर वो और इस तरीके के अ, चीजें नहीं देखना चाहते हैं, वो अपने अपनी जनता को, अपनी आवाम को बचाना चाहते हैं, वो अपने सिविलियंस को बचाना चाहते हैं, वो मासूमों की जान बचाना चाहते हैं, तो डेफिनेटली मुझे ऐसा लगता है कि फलस्तीन और ईरान को घुटने के पर पर बैठ करके, कान पकड़ करके अ, नेतन्याहू जी से माफी मांग लेनी चाहिए। और मुझे लगता है कि नेतन्याहू जी का दिल बहुत बड़ा है, वो माफ कर देंगे, वो माफ कर देंगे क्योंकि
मैं एक चीज पे हैरान हूं कि एक साइड पे हम कहते हैं कि मुसलमानों की जानें जा रही हैं, नो डाउट मुसलमानों के अलावा दुनिया में किसी भी इंसान की जान जाए मुझे दुख होगा, आपको दुख होगा, लेकिन दूसरी साइड पे हमें ये समझ नहीं आ रही, ईरान ने पहले भी अटैक किया, तकरीबन 400 के करीब मिसाइल उन्होंने अटैक किया, तब भी Israel का तो एक या दो या तीन या चार इस तरीके से दो चार पांच लोगों की जानें गई, लेकिन बदले में उन्होंने प्रेसिडेंट को उड़ा दिया, बदले में उन्होंने इस्माइल हानिया को उड़ा दिया, बदले में उन्होंने लीडर्स को उड़ा दिया, बड़े बड़े जो लीडर्स थे।
हाँ।
और आम पब्लिक की चालीस हजार से ज्यादा सुना है लोगों की जानें जा चुकी हैं फलस्तीन में, फिर लबनान में भी लोगों की छह सात हजार के करीब। मतलब वहां पे अगर हम एवरेज निकालें हमारे साइड से, जो मुसलमान साइड से अगर बात करें, तकरीबन पचास हजार के करीब जानें जा चुकी हैं, और उधर मुश्किल से पचास, सौ, दो सौ, हजार कह लें ज्यादा से ज्यादा। अब हमें यह समझ नहीं आ रही कि हम क्यों मजीद अपने लोगों की जानों को खतरे में डाल रहे हैं, मजीद इंसानियत को नुकसान पहुंचा रहे हैं। और सिर्फ इंसानियत को नहीं, मैं ये समझता हूँ कि पूरी दुनिया में जो सा डिस्टर्बेंस क्रिएट होगी। ईरान के अगर पेट्रोल का जो से रिफाइनरीज हैं या जो भी उनके जखायर हैं उसके ऊपर अगर अटैक किया जाता है, आपको नहीं लगता कि पूरी दुनिया में पेट्रोल की कीमत बढ़ जाएगी? इवन मैंने तो सुना भी सिर्फ खबर आई है तो कीमतें बढ़ गई हैं, पर बैरल कीमतें बढ़ गई हैं।
नहीं, हमारे यहाँ ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है। देखो, Israel हमेशा बहुत आराम आराम से मारता है, बहुत आराम आराम से उठता है, मारता है, फिर आराम से रेस्ट करता है, फिर उठता है, फिर मारता है, फिर आराम से रेस्ट करता है। और देखो, इस पूरी दुनिया में जो कोई भी इस्लाम के जस्टिफिकेशन पर किसी भी देश को तकलीफ देगा या इस्लाम के जस्टिफिकेशन पर रेप करेगा या इस्लाम के जस्टिफिकेशन पर औरत को नंगा करेगा या इस्लाम के जस्टिफिकेशन पर एयर स्ट्राइक करेगा या इस्लाम के जस्टिफिकेशन पर बच्चों को माइक्रोवेव में जलाएगा या इस्लाम के जस्टिफिकेशन पर देश को परेशान, किसी और देश को परेशान करने की कोशिश करेगा, हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री ऐसे इस्लामिक लोगों के साथ तो बिल्कुल भी नहीं है जो इस्लाम के जस्टिफिकेशन पर टेररिस्ट टेररिज्म की एक्टिविटीज करता है।
ठीक है।
तो मुझे ऐसा लगता है कि Israel जो रिप्लाई दे रहा है और जिस हिसाब से रिप्लाई दे रहा है और आराम आराम से दे रहा है, क्योंकि सात अक्टूबर 2023 को हमास ने और फलस्तीन ने स्टार्ट किया था और आज जो है चार अक्टूबर 2024 आ चुका है, तो एक साल भाई आराम आराम से झगड़ा करके, आराम आराम से मार कुटाई करके, आराम आराम से इस्माइल हानिया को और नसरुल्लाह को ठिकाने लगा करके, आराम आराम से पूरा चटियल मैदान फलस्तीन और हमास को बना बना करके आराम आराम से Israel सारे काम कर रहा है।
हम्म। टोटल के।
और इंशाअल्लाह वल रहमान Israel और ताकतवर हो कि आराम आराम से वो ईरान को भी चटियल मैदान बना दे।
नाजिया जी, आपको यहाँ पे मेरे ख्याल से ये भी कह सकती थी कि भाई दोनों कंट्रीज में पीस हो, अमन हो। और मैं जी जी।
मैंने बोला, मैंने मैंने बोला, पर डिक्टेटरशिप इतनी ज्यादा है ना, मैंने पहले भी बोला शोएब के क्योंकि स्टार्ट जो है ये सारी बदतमीजियों का और टेररिज्म टेररिज्म एक्टिविटीज का शुरुआत किसने किया था? हमास और फलस्तीन ने किया था। बाद में समर्थन हमास और फलस्तीन को किसने दिया? ईरान ने दिया। तो मुझे ऐसा लगता है कि ईरान और फलस्तीन को जाकर के Israel Israel के नेतन्याहू जी से माफी मांग लेनी चाहिए, मैंने पहले बोला। लेकिन मैं और आप ये बात दोनों जानते हैं, मैं और आप ये बात दोनों जानते हैं, क्योंकि मैं भी सुन्नी मुस्लिम हूँ, आप भी सुन्नी मुसलमान हैं, तो मैं और आप इस बात को जानते हैं कि मुसलमानों के अंदर इतनी ज्यादा डिक्टेटरशिप है कि वो नहीं माफी मांगेंगे, वो पूरे पूरी कौम तबाह बर्बाद कर देंगे। आज देखिए pakistan पूरा बर्बाद हो चुका है, लेकिन माफी नहीं मांगता है ना।
आपका, आपकी सरकार माफी मांग करके अगर चीजों को खत्म कर करके अपनी अवाम के लिए, अपनी अवाम की खुशहाली के लिए अगर आगे बढ़े तो क्या बुराई है? लेकिन माफी नहीं मांगता है और बल्कि भगोड़ा जाकिर नायक को बुला लेता है।
डेफिनेटली मैं यहाँ पे बिल्कुल ओपनली ये कहना चाहूंगा और मैं कई दफा कह चुका हूँ, देखने वाले भी इस चीज से एग्री करते हैं कि यार देखें, हमारे से, मैं अपनी अगर बात करूं, let's suppose मेरे से कोई मिस्टेक होगी, मेरी भी बेहतरी इसी में है कि भाई मैं सामने आके सॉरी करूंगा, यार ये मेरे से मिस्टेक हो गई है, मैं नेक्स्ट टाइम ऐसा नहीं करूंगा। कोई भी कंट्री है, अगर वो समझता है कि भाई पास्ट में उसे ये मिस्टेक हुई है, वो अपनी मिस्टेक को एक्सेप्ट कर ले, एक्सेप्ट करने के बाद ये पक्का इरादा करे कि भाई आइंदा हमने ऐसा कुछ नहीं करना, किसी को नुकसान नहीं पहुंचाना, किसी भी ऐसी एक्टिविटी में इन्वॉल्व नहीं होना जिससे किसी दूसरे इंसान को, किसी दूसरे मजहब को, किसी दूसरे कंट्री को नुकसान पहुंचे। तो मैं ये समझता हूं कि भाई दूसरे कंट्रीज भी रिलेशन बेहतर करने की तरफ आएंगे। और यहीं पे इस वीडियो को वाइंड अप करते हैं। नाज़िया जी, लास्ट में आप कुछ कहना चाहें तो जरूर आप कह सकती हैं, फिर उसके बाद वाइंड अप।
मैं pakistan की सरकार को बहुत ये कहना चाहती हूँ कि बहुत ही निर्लज्जा सरकार है pakistan की। भगोड़े आतंकी जाकिर नायक को उसने बुलाया, रेड कारपेट बिछाया, फूल के गुलदस्ते दिए और बहुत सारी तालियां दी। लेकिन जिस हिसाब से जाकिर नायक ने एक भगो बेइज्जत किया है, यतीम बच्चियों के के दिल को ठेस पहुंचाया है, वो मुझे एज अ वुमेन मुझे बहुत बुरा लगा है, बहुत बुरा लगा है। और शोएब, अगर आपके सामने यतीम बच्चियां आएंगी आठ साल, दस साल, ग्यारह साल की, तो आप उसमें गैर महरम और महरम देखिएगा या आप उनको सिर्फ अपनी बहन, छोटी बहन और बेटियों की नजर से देखिएगा? तो ये इतना उम्र दराज बूढ़ा आदमी, एक एक उम्र दराज आदमी कि वो को ये ठरकबाजी चढ़ी कैसे कि वो गैर महरम और महरम की बात उन उन यतीम बच्चियों को देख करके कर गया।
बिल्कुल ऐसे।
दूसरी बात मैं कहना चाहूंगी कि एक अक्टूबर 2024 को एक एबीएन pakistan के चैनल पर जाकिर नायक ने बैठ करके ये बात कही है कि Bharat में उसके तीन मिलियन फॉलोअर हैं जो उसको देखते हैं कंटिन्यूअसली और जिसका डेटा जाकिर नायक के पास है। तो शोएब, आपके चैनल के माध्यम से मैं जाकिर नायक को और pakistan की सरकार को ये मैसेज पहुंचवा देना चाहती हूं कि जो तीन मिलियन फॉलोअर Bharat के जाकिर नायक के हैं, जो जाकिर नायक को कंटिन्यूअसली देखते हैं, उस पर जांच एजेंसी जांच करना स्टार्ट कर चुकी है।
ठीक है।
इसलिए जो समर्थक हैं जाकिर नायक के Bharat में बैठे हुए, वो वो जाकिर नायक के, के किस आतंकी काम के लिए यहाँ पर हैं और क्या-क्या एजेंडा जाकिर नायक उनको भेजता है और क्यों फॉलोअर यहाँ पर बैठे हैं तीन मिलियन, वो सारा दूध का दूध पानी का पानी होगा। और शर्म मैं थूकती हूँ जाकिर नायक के मुंह पर।
थूकती हूँ कि आठ साल की बच्ची, दस साल की यतीम बच्चियां उसको गैर महरम और महरम दिख रही थी। मतलब कितना बड़ा ठरकी अश्लील है जाकिर नायक। ये मेरा मैसेज है और मैं चाहूंगी कि आप इसको एडिट ना कीजिएगा।
ठीक है नाजिया जी, जो भी कम्युनिटी गाइडलाइन के हवाले से होगा उसे देखा जाएगा। आप आपने पहले भी मुझे तकरीबन दो चार पांच प्रोग्राम से पहले भी बोला था और आपने ये देखा होगा कि हम एज सच वैसा ही अपलोड करते हैं, क्योंकि मैं अपनी ओपिनियन क्लियरली दे चुका हूं कि भाई इस प्रोग्राम में जो भी गेस्ट होता है, जैसे नाजिया इलाही खान है, पब्लिक से जो भी लोग हैं, उनकी ओपिनियन आप तक पहुंचाई जाती है। मैं उसे एग्री डिसएग्री कर सकता हूं, आप जो लोग देख रहे हैं आपका पूरा हक है आप एग्री डिसएग्री करें लॉजिक के साथ। इवन अगर काउंटर करना चाहते हैं तो आए, मैं कई दफा कह चुका हूं काउंटर करना अगर कोई चाहता है, किसी को लगता है नाजिया इलाही खान गलत बोल रही हैं और मैं उनको गलत साबित कर सकता हूं तो आए, हमारा प्लेटफॉर्म हाजिर है, आप नाजिया इलाही खान के साथ डिबेट भी कर सकते हैं। ये थी आज की वीडियो, आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए पीस आउट, अल्लाह हाफिज।
दोस्तों आशा करता हूँ कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और हमेशा की तरह नाज़िया इलाही खान जी का दमदार और बेबाक रिएक्शन आपको काफ़ी पसंद आया होगा और इस वीडियो में आपको बहुत कुछ जानने को मिला होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर दें और अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। और एक बार फिर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लेटेस्ट इंटरेस्टिंग और दमदार वीडियोस लाते रहें। तो चलिए फिर मिलेंगे ऐसी किसी ज़बरदस्त और नॉलेजेबल वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय Bharat.